हेलो फ्रेंड्स आप सभी को अपना मेडिकल टिप्स के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है इस वीडियो में बात करने वाले हैं आई जी कौन ब्यूटी क्रीम के बारे में कि क्या ये सच में चेरे को बुरा बनाती है और बनाती भी है तो कैसे इज करें क्या क्या इसके हाइदे है क्या साइड इफेक्ट है तो पूरी जनकारी लेने के लिए वीडियो के अकरी तक बने रहे हैं ताकि समझ में आ सके तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं बता देना चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं और आपको स्वास्ते से सबंदी त्याद दवाई इस क्रीम को मेल हो या फेमेल हो कोई भी विज़ कर सकता है फ्रेंड्स सबसे पहले जान लेते हैं इसको कौन कंपनी बनाती है तो इसको लाइफ कोन फार्मा सिटिकल इंडियाल प्राइबेट लिमिटेड बनाती है जो कि 20 गराम का MRP 150 रुपए है और ये क्रीम MRP से कुछ क बंदा मुमें मिल जाता है अब जानते हैं इसके कूंपोसीशन तो इसमें डालेगे कूंपोसीशन है hydroquinone, totion,ium,ometheason for a फ्रेंड्स अगर आपको आजीख को नाम से क्रीम नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं इसी composition का दूसरा cream ले सकते हैं जिसका नाम है ultra bright cream, skin shine cream, illusion HD cream, ke light cream ये सबी cream same composition से त्यार किया गया है, same काम करता है, फर कितना ही है इसको अलग-अलग company ये बनाती है तो friends आईए जानते हैं इसके इविश के बारे में तो इसका इविश हाइक प्रिफिंगमेंट टेंशन, मिलाजमा जो कालिद परज जैसा दब्बे बन जाते हैं चेहरे के उपर तो उस condition में चेहरे के उपर लगाया जाता है डार्ट सपोर्ट में भी लगाया जाता है मिलाजमा हो या एकने पिंपल में भी लगाया जाता है या चेहरे के उपर किसी तरह का दाग धब्बे फोड़े फुनसी में भी इसको लगाया जा सकता है चेहरे के सारे दाग धबे हटा कर सुंदर और चमकदार बना देता है या महिलाओं के प्रेग्नेंसी के बाद जो मार्क्स रहते हैं उस पर भी लगाया जा सकता है फ्रेंट्स ये क्रीम चेहरे के सारे दाग धबे हटा कर स्कीन को चमकदार मुलाइम सुन्दर और गुरा बना देता है क्योंकि हमारे सरीर का एक अंग चेहरा ही है जो सारे लोग देखकर ट्रेट रहते हैं और पसंद करते हैं इसलिए हर कोई न कोई किसी क्रीम का इस्तमाल जरूर करते हैं फ्रेंट्स मैं आपको बता देना चाहूंगा कि इस क्रीम को गुरा होने के लिए ज्यादा लंबे समय तक इउजिना करें तब तक ही उजिज करना है जब तक आपका चेहरे की काले धब्बे मिलाजमा एकने पीमपॉल डार्क स्पोट या किसी तरह के दाग धब्बे रेडनेस रिमूव हो जाता है यानि हट जाता है तो इस क्रीम को लगाना बंद कर देना है और इसको बंद करते समय अचानक बंद नहीं करना है जैसे कि आज अपने लगाया तो कल मत लगाए दो दिन बीच करके लगाए फिर कुछी दिन तीन या चार दिन गयब करके लगाए अगर लगतार लंबे समय तक लगाएंगे तो आपके चेहरा या स्कीन खराब हो सकती है और भाये जानते हैं कि इसको कैसे यूज करें तो फ्रेंट्स जब रात को आप सोते समय जाते हैं तो रात नहीं को इस क्रीम करना है सबसे पहले अपने चेहरे को साफ पानी से या फेसवास से धो लेना है उसके बास सुखा लेना है फिर इस क्रीम को हलके हलके अपने उंग जैसे रेटनेस हो जाती है चेहरे पर खुजली दानने पीमपल आने लगते हैं इसलिए स्क्रीम को लागतारी उजिना करें जब तक आपके चेहरे की प्रोब्लम ठीक हो जाती है तो इसको आप धीरे-धीरे करके छोड़ दे फ्रेंट्स वीडियो के आखरीम बताना चाहें कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें शेर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले